Hello friends, welcome back to my channel jobdoor. तो आज जिस अपॉर्चुनिटी की मैं बात करने जा रही हूँ ये इंटर्नशिप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से है। इसकी जो डेट थी वो सिक्स ऑफ मई 2024 थी, बट मैं थोड़ा सा डिले हो गई, बट आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी भी आपके पास टाइम है इस इंटर्नशिप को अप्लाई करने के लिए, क्योंकि इसकी जो लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई 2024 है। तो अप्लाई करने का सिंपल सा प्रोसेस है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। और मैं यहाँ पे प्रॉपर स्क्रीन पे भी दिखाऊंगी कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो ये जो इंटर्नशिप है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से है, जो भी, अ, स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हैं तो वो इस इंटर्नशिप को अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से हर मंथ दस हज़ार रुपये तक अर्न कर सकते हैं। अब आप भी सोच रहे होंगे ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से इंटर्नशिप से हमें क्या बेनिफिट्स होंगे। इसके अगर आप कोई भी जैसे आप, अ, अ, इंटर्नशिप करते हैं या इससे पहले जो मैंने वीडियो शेयर किया था जहाँ पे आपको फ्री कोर्स प्रोवाइड किया जाता है, उससे बेनिफिट्स आपको आगे इन फ्यूचर जॉब में मिलता है, क्योंकि आप रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करते ही जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, उसके बाद आप कोर्स कर रहे हैं, तो वो आपका, आप इसके साथ क्या आप अपनी, अ, कंटिन्यू आप अपनी education के साथ साथ अगर आप कोर्स करते हैं, आप इंटर्नशिप करते हैं, तो उससे इन फ्यूचर आपको ये बेनिफिट्स मिलते हैं। जब आप जॉब अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे आपके कुछ पॉइंट्स हाईलाइट होते हैं, क्योंकि इनके सर्टिफिकेट भी आपको मिलते हैं, तो वहाँ पे वो सर्टिफिकेट भी दिखा सकते हो कि आपने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से इंटर्नशिप की है या फिर आपने ये कोर्स किया है, आपकी इसकी नॉलेज है, आप फ्रीलांसिंग इन फ्यूचर कर सकते हो। तो काफ़ी आपको बेनिफिट्स मिलते हैं आपके करियर, आप सीवी को काफ़ी इनहेंस करते हैं। अगर एक नॉर्मल जॉब लेनी है तो उसके लिए तो आप ट्वेल्थ पास आउट भी कर सकते हैं, लाइक आपको बीपीओ सेक्टर में करना है, टेली कॉलिंग की जॉब करनी है। बट अगर आप अपना एक अच्छा करियर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ ना कुछ आपके पास, अ, कोर्सेज या कुछ ना कुछ आपको जो न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आ रही है अकॉर्डिंग टू द टाइम, तो उसकी आपको नॉलेज होनी चाहिए अगर आप एक अच्छा हाई पेइंग स्किल्स चाहते हैं और एक अच्छी एमएनसी कंपनी में जॉब चाहते हैं। तो ऐसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत सारी, अ, जो, अ, इंटर्नशिप है ये साल में दो से तीन बार आती रहती है। तो ये जो इंटर्नशिप है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी रहने वाली है, जहाँ पे आपको सिंगल एक रुपया भी पे नहीं करना है। तो ये जो इंटर्नशिप है मैंने आपको बताया है, इसको अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो मैं प्रॉपर आपको स्क्रीन पे दिखाने वाली हूँ। तो आप अगर ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं तो आप प्लीज़ इस इंटर्नशिप को करिएगा। और ऐसे ही आपको अगर आपको नीड नहीं है या आप नहीं करना चाहते हैं, बट मैं तो नहीं बोलूँगी कि आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस करें, फिर भी अगर आप नहीं करना चाहते हो तो आप अपने कलीग फ्रेंड जो भी आप उनको शेयर करिए ताकि वो इस अपॉर्चुनिटी को अप्लाई करे और यहाँ से बेनिफिट्स ले। तो आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दिखाई देगी। ड्यूरेशन ऑफ इंटर्नशिप, ये आपकी दो मंथ की इंटर्नशिप रहती है, ठीक है। एंड प्लेस ऑफ इंटर्नशिप क्या रहने वाला आपका, the internship will be offered at New Delhi. तो आपका जो प्लेस ऑफ इंटर्नशिप है ये आपका New Delhi में होगा, जो मैंने, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइड से है। सर्टिफिकेट ऑफ इंटर्नशिप, आप जो भी ये इंटर्नशिप करेंगे टू मंथ्स की तो इसका आपको प्रॉपर सर्टिफिकेट मिलता है।
और इसमें मैंने आपको बताया था ये token ten thousand rupees per month. अब जब ये आप इंटर्नशिप करेंगे तो इसमें आपको हर महीने दस हज़ार रुपये मिलेंगे। एंड इसमें डिजिटल इंडिया इंटर्नशिप स्कीम 2024, तो मैंने आपको जो डिटेल्स बताई थी, इसकी जो लॉन्च डेट थी सिक्स ऑफ मई 2024 थी। सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन लास्ट जो डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई है। सिलेक्शन का जो एप्लीकेशन रहेगा twenty second to twenty eighth of May 2024 रहेगा। रिजल्ट ऑफ सिलेक्टेड इंटर्नशिप, जो आपका रिजल्ट आएगा, आप अप्लाई करेंगे तो उसके बाद जो रिजल्ट आएगा वो twenty ninth of May 2024 को आएगा। Offer of internship twenty ninth of May 2024। Candidates to confirm for internship, Jin Jin candidates को कंफर्म किया जाएगा इंटर्नशिप के लिए वो twenty ninth to thirtieth May 2024 तक रहेगा। Offer of internship to wait listed candidates रहेंगे थर्टी फर्स्ट ऑफ मई। तो यहाँ से आप सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। जो भी मैं आपको डिटेल्स बता रही हूँ वो प्रॉपर स्क्रीन पे भी बता रही हूँ, और मैं आपको डायरेक्ट जो इनका लिंक है वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो मैं आपको बता देती हूँ, ये आपका लिंक रहेगा ministry of electronic and information technology. तो यहाँ पे आपका अप्लाई करने का, यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे हैं अप्लाई फॉर इंटर्नशिप। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अप्लाई फॉर इंटर्नशिप, यहाँ पे आपको गो टू ये लिंक दिया गया है, डायरेक्ट आपको लिंक पे अप्लाई करना है। कोई भी थर्ड पार्टी या कोई भी ऐसा लिंक नहीं है जहाँ पे आपको कुछ पे करना है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास इस साइड का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको लॉगिन नहीं करना है, क्योंकि आपको सबसे पहले अपना रजिस्टर्ड करना है, उसके बाद आपको लॉगिन करना है। तो जैसे आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको योर फुल नेम, आपको आपको यहाँ पे फुल नेम मेंशन करना है। यहाँ पे आपका ईमेल आईडी होगा, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर होगा, एंड उसके बाद आपको पासवर्ड क्रिएट करके ये मेंशन किया गया है, एंड सेलेक्ट स्टेट, और ये आपका कैप्चर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करके और सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे उसके बाद आप लॉगिन करके आप अपना एप्लीकेशन चेक कर सकते हैं। तो ये आपको अप्लाई करने का सिंपल सा प्रोसेस है, कोई हार्ड प्रोसेस नहीं है। और ऐसे ही मैं आपके लिए और भी लेटेस्ट अपडेट लेके आती रहूँगी रिगार्डिंग फॉर जॉब। तो आप अगर आप पंजाब लोकेशन में jobsearch कर रहे हैं, हमारी जो न्यू हायरिंग है वो पेटीएम की है, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा, तो उस पर भी मैं आपको वीडियो शेयर करूँगी। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट
अपॉर्चुनिटी लेके आई हूँ, it's a work from home job. And इस वीडियो में मैं सारी डिटेल्स आपको शेयर करने वाली हूँ, क्या कंपनी की रिक्वायरमेंट्स है, कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब प्रोफाइल के लिए। सो वीडियो को प्रॉपरली पहले देखें कि कंपनी की क्या रिक्वायरमेंट्स है और आप उसके एलिजिबल हैं या नहीं है। अब हम बात करते हैं, आप फ्रेशर है या एक्सपीरियंस है, आप इस जॉब प्रोफाइल को अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, आप अगर ओनली ट्वेल्थ पास आउट है या आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं ऑनलाइन या डिस्टेंस से, आप इस जॉब प्रोफाइल को अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी का जो हेड ऑफिस है वो है न्यूजीलैंड में, एंड कंपनी का जो नेम है सी फोक्स कंपनी का नेम है। एंड इसमें जो आपका सैलरी स्ट्रक्चर रहने वाला है वो ट्वेल्व के से ट्वेंटी के, डिपेंड ऑन इंटरव्यू कि आप फ्रेशर है या एक्सपीरियंस है। और आपका जो इंटरव्यू प्रोसेस है वो आपका वर्चुअल इंटरव्यू प्रोसेस है, आपको कहीं पे भी जाके वॉकिंग इंटरव्यू नहीं देना है, कोई आपकी ट्रेनिंग नहीं होगी। इसमें जो आपकी ट्रेनिंग है वो भी आपकी ऑनलाइन होगी, आपको घर बैठे ही ट्रेनिंग मिलेगी।
एंड इसमें जो आपको वर्क करना है, इनका एक कार्ड होता है, एनएफसी कार्ड होता है, आप उसे चेक भी कर सकते हैं। जैसे मतलब एनएफसी कार्ड से होता है कि आप data जो है वो ट्रांसफ़र कर सकते हो, वो उसके लिए यूज़ किया जाता है। एंड इसमें जो आपकी कंपनी, मैंने आपको बताया जो टाइमिंग होगी, ऑफिस की टाइमिंग होगी, वो आपकी न्यूजीलैंड के अकॉर्डिंग ही टाइमिंग होगी, वो आपको सारी डिटेल शेयर कर दी जाएगी। एंड इसमें जो आपको वर्क करना होगा, जैसे इसमें आपको data दिया जाएगा, लाइक वो हो सकता है आ, मतलब ये एक वॉइस प्रोसेस है आपका, ट्वेंटी भी हो सकता है, थर्टी भी हो सकता है, फोर्टी भी हो सकता है, वो फिफ्टी भी हो सकता है, वो कंपनी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होगा। उस पर जस्ट आपको कॉल करना है और इसमें काफ़ी आप अच्छे इंसेंटिव भी अर्न कर सकते हो। जो इंसेंटिव है वो आपका डॉलर के थ्रू आपको मिलता है, क्योंकि आपका इंटरनेशनल प्रोसेस है। बट इस जॉब को अप्लाई करने के लिए सो जो सबसे मेन चीज़ है वो आपका कम्युनिकेशन स्किल्स, क्योंकि हिंदी वाले कैंडिडेट इस जॉब को अप्लाई नहीं कर सकते। तो प्लीज़ आप अगर हिंदी में अप्लाई कर रहे हैं तो आप इस जॉब प्रोफाइल को अप्लाई ना करें, क्योंकि इसमें हिंदी की रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब नॉर्मल हिंदी आनी चाहिए, बट जो मेन है कंपनी की जो रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इंटरनेशनल प्रोसेस है, आपका कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट है प्रोफाइल को लेके, कोई भी क्वेश्चन, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा डायरेक्ट आप मुझे सीवी भी शेयर कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप पे, क्योंकि इंटरव्यू का जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन रहने वाला है। और ऐसे ही लेटेस्ट
अकाउंट्स प्रोफाइल, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स मैसेजेस आ रहे थे अकाउंट्स प्रोफाइल के लिए, तो इस वीडियो में मैं सारी डिटेल्स आपको शेयर करने वाली हूँ, क्या कंपनी की एलिजिबिलिटी है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट्स है, क्या सैलरी पैकेज होने वाला है और कैसे आपको अप्लाई करना है। तो इस वीडियो में कंपनी की भी आपको प्रॉपर डिटेल्स मिलेंगी। अगर आप अकाउंट्स प्रोफाइल में jobsearch करें तो बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी अप्लाई करने के लिए। सिंपल सा प्रोसेस है अप्लाई का। एंड इसमें जो आपका इंटरव्यू प्रोसेस है वो भी नॉर्मल आपका इंटरव्यू प्रोसेस है, कोई आपका टेस्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो बहुत अच्छी ओपनिंग है। सो, अब बात करते हैं कंपनी रिक्वायरमेंट्स की कि कंपनी की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है इस प्रोफाइल के लिए। तो सबसे पहले है मेंटेन आपका financial records, prepare accurate statements and जैसे लाइक बैलेंस शीट हो गया, कैश फ्लो हो गया, manage GST, advance Excel skills की रिक्वायरमेंट है, जैसे आपका वी लुकअप हो गया फॉर data एनालिस्ट। एंड इसके अंदर आपके पास वन से लेके या फिर टू इयर्स का कम से कम आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। फ्रेशर कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि कंपनी की रिक्वायरमेंट है एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स। अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन नॉर्मल अगर आप ओनली ट्वेल्थ पास आउट है या आपने ग्रेजुएशन किया है, मेन है कंपनी की जो है वो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए और जो मैंने आपको एलिजिबिलिटी बताई है, जो स्किल्स कंपनी की रिक्वायरमेंट्स है वो स्किल्स आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि इंटरव्यू में ये सारी स्किल्स आपसे पूछी जाएंगी। मे बी आपका हो सकता है प्रैक्टिकल भी हो इस चीज़ में, तो आपके पास ये सारी स्किल्स की रिक्वायरमेंट होनी चाहिए।
एंड हम बात करते हैं इसमें जैसे सैलरी की, तो सैलरी इसमें अप टू थर्टी थाउजेंड है, बट डिपेंड करता है आपके एक्सपीरियंस पे। अगर आपके पास more than one two years का एक्सपीरियंस है, थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है, तो जो भी आपकी लास्ट सैलरी होगी उस पर डिपेंड करता है। बट आपके पास जो भी एक्सपीरियंस है उसका आपके पास एक्सपीरियंस लेटर भी होना चाहिए। कई बार कैंडिडेट बोल देते हैं कि I have four to five year experience, but उनके पास कोई भी एक्सपीरियंस लेटर या फिर कुछ भी मीन्स डॉक्यूमेंट्स नहीं होता, तो विदाउट डॉक्यूमेंट्स कोई भी कंपनी कंसीडर नहीं करेगी। तो अगर आप अपना एक्सपीरियंस दिखा रहे हैं तो आपके पास वो एक्सपीरियंस लेटर होना चाहिए, उसके बेस पे ही आपकी सैलरी डिसाइड होती है। अगर आप अपना एक्सपीरियंस शो करते हैं, प्लस आपके पास जो भी लास्ट कंपनी है उसकी सैलरी स्लिप होनी चाहिए कि आपकी लास्ट सैलरी इतनी थी, बिकॉज जो कंपनी की जो सैलरी है वो one to two year experience के बेस पे अप टू थर्टी थाउजेंड है, बट डिपेंड आपके इंटरव्यू पे भी करता है। तो इसमें और बाकी डिस्क्रिप्शन में आपको कंपनी की डिटेल्स चाहिए, कंपनी का एड्रेस आपको प्रॉपरली वहाँ पे शेयर हो जाएगा। एंड इसके अलावा अगर फिर भी कोई आपका डाउट है, कोई भी आपका क्वेश्चन है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए jobdoor को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.